नमस्कार आप सुन रहे हैं नियूज भ्याजारकन 25 जिन्वरी सौंबार खबर दिन भर में आपका स्वागत है मैं प्रिया तायल आज के मुख्य समाचार जेडियों में हो रही है भारी फेर बदल की तैयारी चुनाव हरवाने वाले जिला अक्ध्यक्षों की जाएगी कुरसी लालू प्रसाद यादप के स्वास्त में नहीं है सुधार सांस लेने में हो रही है परेशानी इंडियों मैनेजर रुपेज सिंग हत्याकांड में तेरा दिन बाद भी बिहार पुलीस के हाथ हैं खाली बिहार के चर्चे सुम्रिक हत्याकांड में पूर्फ आरजेडी विधाय कुंती देवी को हुई उमर कैद तेज प्रताप यादव ने अजादी पत्र जारी कर उठाई लालू प्रसाथ यादव की रियाही की मांग अब खबरें विस्तार से बिहार विधानसभा चुनाव में जेडियों की उमीदों को जोरदा जटका लगा है अब जेडियों इसके लिए जिम्मेदार लोगों को कारवाई करने की पूरी तयारी कर चुका है सबसे जादा गाज जेडियों के अधिला ध्यक्षों पर गिनने वाली है जेडियों संकठन के हिसाब से 51 जिले हैं जिसमें से लभख तीन दर्जन से जादा जिला अध्यक्षों पर कारवाई होगी और उनमें से जिला अध्यक्षों की कुर्सी ले ली जाएगी दरसल चुनाप परिनाम के बाद से ही जेडियों का सेश नेतित लगातार फीडबेक ले रहा था और जो फीडबेक सामनी आया है उसके मुताबिक बड़े पैमाने पर जिला अध्यक्षों की मुमी का संधे के घेरे में है आरजेडी सुपरीमो और बिहर के पूर मुख्य मंत्री लालू प्रसाद यादव के स्वास्त में पिलहाल सुधार होता नहीं दिख रहा है लालू प्रसाद यादव को सांस लेने में अभी भी परेशाने का सामना करना पड़ रहा है राची के रिम्स अस्पताल से दिल्ली की एम्स ने शिट हुए लालू प्रसाद यादव को कई बिमारियों का संग्रमन का सामना करना पड़ रहा है खबरों के मुताबिक डॉक्टरों की प्रात्मिक्ता लालू के देवरों के संग्रमन को दूर करना है डॉक्टरों की टीम चाहती है कि लालू का निमोनिया पहले ठी हो जाए क्योंकि लालू प्रसाद यादब पहले भी बाई पाई सरज्डी कराच चुके हैं बेहार पुलीस के लिए पटना में हुए इंडिको मैनेचर रुपेश सिंग हत्याकान अभी तक पहली बनी हुई है हत्या के 13 दिन गुजर जाने के बाद भी SIT हो या कोई दूसरी एजनसी यह पता नहीं लगा सकी है कि उनकी हत्या क्यों की गई रुपेश की हत्या की सुई बिल्डर्स की इत्रगीर घुमी तो कभी रुपेश की राजनितिक कत वह अर्णे कारणों पर अभी तक इस केस में जितनी जाच इनस्या सामने आई है उतने ही कारण भी सामने आए है पटना में ये पहला ऐसा हाई प्रोफाइल हत्याकान है जिसमें तेरा दिन गुजर जाने के बाद भी पुलीस किसी कारण का खुलासन नहीं कर सकी है इस मामले में पुलीस ने अब तक करीब 200 से जादा लोगों से पूस्टाच कर चुकी है जिसमें से 50 से अधिक को हिरासत में लिया जा चुका है पुलीस इस केस में छापे मारी में कोई कसन नहीं छोड़ी है लेकिन फिर भी पुलीस के हाथ खाली है बिहार में चर्चिस सुम्रे की आदब हत्याकांड में दोशी करार दी गई अत्री विधानसबा की पूर्व विधायक कुंती देवी को उमर कैद की सजा सुनाई गई है एडी जी कोट ने पूर्व आरजेडी विधायक कुंती देवी को उमर कैद की सजा सुनाई है कोट ने उन्हें जन्वरी को उन्हें दोशी करार दिया था उसी दिन उन्हें न्यायक हिरासत में भेज दिया गया थै बता दें कि जेडियू नेता रहे सुम्रिक यादव की हत्यार राजनितिक द्रिवेश में कर दी गई थी 2013 में इस घटना ने काफी सुर्ख्यां बिटोरी थी इस मामले में मृतक के भाई विजय यादव के बयान पर एफायर दर्ज कराई गई थी बेहार के पूर्मुख्यमंत्री और आट्येडी के सुपने मूल लालू प्रसाद यादव बेमार है और दिल्ले के एम्स में भरती है जारा घोटाली में सजाकाट रहे लालू प्रसाद यादव की रियाई की मां और जोर पकड़ने लगी है इस बीच तेजप्रताब यादव ने अपने पिता लालू प्रसाद यादव की रियाई के लिए मुहिम शुरू की है जिसके तहत राष्टपती को अजादी पत्र लिखकर लालू प्रसाद यादव को रियाई की जाने की मांग की है तेजप्रताफ यादर ने मुहिंग शुरू करते हुए राष्टपती के नाम एक पोस्ट कार जारी किया उन्होंने लोगों से अपील की की सभी लालू यादर की रियाही की मांग के लिए राष्टपती को पत्र लिखें इस बुलिटन में इतना ही अगली मुलाकात होगी कल नमस्कार